भूलिएगा मत, याद रखिएगा, मैं जो कहता हूं वो करके दिखाता हूं।
आपने इतनी मेहनत की, आपने, जनता ने और सब नेताओं ने मिलकर कांग्रेस पार्टी की जीत करवाई। मैंने सोचा कि ये क्यों हुआ।
राजस्थान के लोकसभा चुनाव में बेहतरीन प्रदर्शन कर कांग्रेस इस बार पूरे जोश में है। कांग्रेस के जीते हुए सांसद अपनी ज़मीन को अब और भी मजबूत करने में जुट गए हैं। कांग्रेसी सांसद अब अपने क्षेत्रों में सुबह से शाम तक दौरे कर रहे हैं। भले ही वे सत्ता में नहीं आए, लेकिन आम जनता के बीच वे जा रहे हैं और उन्होंने जो चुनावों के दौरान स्थानीय वादे किए थे उनको पूरा करने के लिए वे जनता के बीच जाकर उनको भरोसा दिला रहे हैं। दूसरी ओर राजस्थान में इस बार 11 सीटें गंवा चुकी बीजेपी अब अपनी खोई हुई ज़मीन तलाश रही है और अपनी साख बचाने का जरिया भी ढूंढ रही है और इसीलिए बीजेपी को अब राजस्थान में होने वाले उपचुनावों का इंतजार है। 5 विधानसभा चुनाव जहां पर लोकसभा चुनाव हुए थे और इसकी वजह से वो खाली हो गई थी विधानसभा सीटें, वहां अब उपचुनाव होने हैं। और इस बार राजस्थान के लोकसभा चुनाव में बीजेपी भले ही क्लीन स्वीप की हैट्रिक नहीं लगा पाई हो, लेकिन 5 विधानसभाओं के उपचुनाव में क्लीन स्वीप जरूर करना चाहेगी। लेकिन 10 साल गर्त में जाकर अप्रत्याशित रूप से उभरी कांग्रेस अब खासतौर से राजस्थान में ऐसा मौका बीजेपी को देना नहीं चाहेगी। इसकी वजह साफ है। दरअसल बीजेपी के जिस सिस्टम से और जिस माहौल से कांग्रेस को भय था, डर था, वह इस बार के चुनाव में धराशायी साबित हो गया। चुनाव से पहले बीजेपी ने 400 पार का जो परसेप्शन तैयार किया था, जिससे कई कांग्रेसी नेता चुनाव लड़ने से दूर भाग रहे थे। सत्तारूढ़ बीजेपी के पास बड़ा सिस्टम था। मौका परिस्थिति में कई कांग्रेसी पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए। एक तरह से भगदड़ सी मच गई थी और कई काफ़ी सारे जो कांग्रेसी नेता बीजेपी में शामिल हो गए थे। कई कांग्रेस प्रत्याशी चुनाव तो लड़ रहे थे, लेकिन हार के डर से भयभीत थे। लेकिन गठबंधन के साथ अब 11 सीटें जीतकर कांग्रेस का उत्साह दो गुना हो चुका है। लोकसभा चुनाव में भी बीजेपी को बहुमत नहीं मिलने से कांग्रेस को लगने लगा है कि राजनीति में कुछ भी स्थायी नहीं है। इन चुनावों में बीजेपी का राष्ट्रवाद, कट्टर हिंदुत्व और यहां तक कि राम मंदिर का मुद्दा भी नहीं चल पाया, जिसके बाद कांग्रेस को लगने लगा है कि वे केंद्र में फिर से सत्ता में आ सकते हैं।
अब संभावना जताई जा रही है कि बीजेपी उपचुनाव से पहले अपनी रणनीति में बड़ा बदलाव करेगी। नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ ही अब नए प्रदेश अध्यक्ष की तस्वीर भी साफ हो सकती है और 5 विधानसभाओं के उपचुनाव में उन पूर्व मंत्रियों को भी अवसर मिल सकता है जिनके विधानसभा चुनाव में टिकट काट दिए गए थे। क्या होगा, कैसे होगा, इसके तेजी से कयास लगाए जा रहे हैं। लेकिन यह तय है कि Rajasthan Bjp में एक चिंगारी भीतर ही भीतर सुलग रही है। जो असंतोष यहाँ विधानसभा चुनाव से शुरू होकर vasundhara Raje के समर्थकों के टिकट काटने, वसुंधरा को सीएम नहीं बनाने, उनके समर्थक विधायकों को मंत्रिमंडल में शामिल नहीं करने और फिर लोकसभा चुनाव में भी VASUNDHRARAJE को साइडलाइन किए जाने से बढ़ता चला गया, वह असंतोष अब बाहर आने वाला है। जिस तरह बीजेपी बहुमत से दूर हुई और राजस्थान में 11 सीटें भी गंवा दी, उसके बाद अंदर खाने चर्चा है कि VASUNDHRARAJE के हाथ में कमान होती तो शायद ऐसा नहीं होता। उधर आरएसएस के mohan bhagwat ने बीजेपी को जो आईना दिखाया है, उसके बाद बीजेपी नेतृत्व पर सवाल खड़े हो गए हैं। पूरी साख धूमिल हो गई है बीजेपी की। भागवत के बाद indresh kumar ने भी बीजेपी को जमकर घेरा है। आरएसएस के मुखपत्र ऑर्गेनाइजर में भी बीजेपी के खिलाफ जमकर लिखा गया है। देखिए, जब किसी व्यक्ति विशेष के खिलाफ उसके परिजन, माँ-बाप बयान देने लगे या बुराई करने लग जाएं तो उसके गलत होने पर, अपराधी होने पर जल्दी विश्वास कर लिया जाता है। और यही हाल इस बार बीजेपी के साथ देखने को मिल रहा है। बीजेपी जिस मात्र संगठन आरएसएस की दुहाई देती थी, जिससे निकलकर वह पार्टी बनकर उभरी थी, अब वही आरएसएस अब बीजेपी को अहंकारी बता रहा है। और देश में ऐसा पहली बार हुआ है, ऐसी संभावना बिल्कुल भी नहीं थी, लेकिन ऐसा हुआ है। कुल मिलाकर जनता में चर्चा है कि आरएसएस बीजेपी की गतिविधियों और तमाम क्रियाकलापों से असंतुष्ट है, क्योंकि आरएसएस चाहती है कि देश हित में देश के मुद्दों और लोकतंत्र के नजरिए से मर्यादा का पालन हो। इस बिगड़े तालमेल से बीजेपी को भारी नुकसान चुकाना पड़ा है चुनाव में भी। हालांकि लोकसभा चुनाव में पांचवीं बार चुनाव जीत चुके VASUNDHRARAJE के बेटे दुष्यंत सिंह को फिर से मंत्री पद नहीं मिला है, फिर भी VASUNDHRARAJE शांत बैठी है। कोई कह रहा है यह तूफान से पहले की शांति है। चर्चा है कि राजे और उनके समर्थक विधायक कुछ न कुछ खिचड़ी तो पका रहे हैं, कोई रणनीति तो बना रहे हैं। उधर इन चुनाव में बीजेपी के खराब परफॉर्मेंस के लिए जिम्मेदार कई दिग्गज मंत्रियों पर भी अब तलवार लटकी हुई है। यह तलवार मंत्री पद खोने की भी हो सकती है, जिनमें डॉक्टर KIRODILAL MEENA, गजेंद्र सिंह खीमसर, जवाहर सिंह बेढ़म, सुमित गोदारा, के के विश्नोई के नाम शामिल हैं। इनमें सबसे आगे नाम है डॉक्टर KIRODILAL MEENA का आता है।
जो राजस्थान के बड़े नेता माने जाते हैं, आदिवासी मीणा समाज का सबसे बड़ा चेहरा है, बाबा के नाम से राजस्थान में विख्यात हैं, लेकिन वे इस बार बीजेपी को जीत नहीं दिला पाए। हालांकि डॉक्टर KIRODILAL MEENA ने तो इस्तीफा देने तक की पेशकश कर दी थी, लेकिन फिलहाल अब वे शांत हैं। अभी राजस्थान भाजपा की सियासत को उस नए चेहरे का इंतजार है जो भाजपा को दोबारा पुनर्जीवित कर देगा, उसमें दमखम भर देगा। लेकिन इस बीच सबसे ज्यादा नजर VASUNDHRARAJE के कदम पर भी टिकी हुई है। चलिए इसी तरह के सियासी घटनाक्रमों पर हम चर्चा करते रहेंगे। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।